नमस्कार बच्चों, my name is Rahul Prasad from TISSNET Prep. I hope आप लोग का तैयारी काफ़ी अच्छा चल रहा है। समय है और समय नहीं भी है, मतलब उतना समय है जहां पे हम अच्छे से मेहनत करके, प्रैक्टिस करके परफॉर्म कर सकते हैं और अपने लिए एक सीट इंश्योर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं मास्टर्स ऑफ hospital administration के बारे में। आपको याद होगा in the last video I did not touch this topic, I did not touch this course. Why? You will get to know in this video. देखिए, मैं इस कोर्स के बारे में आपको बहुत बारीकी से एक एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। 1993 का कोर्स है ये, तो one of the oldest course है और साथ साथ one of the most important course का करिकुलम माना जाता है इस कोर्स का इन टिस। तो अगर हम बात करें मास्टर्स ऑफ hospital administration के बारे में, and before I tell about it, comment section में जरूर कमेंट करें if you have any suggestions, if you have any questions, कुछ सवाल हैं, कुछ सुझाव हैं, कमेंट सेक्शन के थ्रू मेरे को रीच जरूर करें। तो अगर हम बात करें मास्टर्स ऑफ hospital administration के बारे में, बहुत इंटरेस्टिंग कोर्स है ये। इतना सिंपल नहीं है hospital administration, इतना सिंपल नहीं है। सुनने में लग रहा है कि इस पर्टिकुलर कोर्स में you will be taught about how to manage the administration of hospital, but there are a lot of different things in that. In the whole structure of curriculum जो आने वाले दो साल का है टिस में, क्या-क्या टॉपिक्स आप टच करेंगे मैं उसके बारे में थोड़ा ब्रीफ दे देता हूं आपको। टॉपिक्स होंगे um, talking about technology in hospitals, talking about marketing of hospitals, talking about hierarchy and organizational behaviour in hospital, किस तरीके का हायरार्की और ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर रहता है, principles of management in hospitals. उसके अलावा आपसे ये, आपको ये भी पढ़ाया जाएगा टॉकिंग अबाउट, uh, इंश्योरेंस वाली चीज़ें जो कि हॉस्पिटल से रिलेटेड हैं, आपको हर्डल्स क्या-क्या हैं, पॉलिसी स्कीम्स कौन-कौन सी हैं गवर्नमेंट की फॉर the hospitals. साथ-साथ कुछ बेसिक चीज़ें भी आपको टच की जाएंगी, जैसे, um, how to make plans और strategies in a hospital, how to recruit for hospital, जो एचआर का एक डायमेंशन हॉस्पिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताया जाएगा और पढ़ाया जाएगा। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जहां पे आपको एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग दी जाएगी और कुछ कुछ चीज़ें तो कॉमन हैं, जैसे कि बाकी जो कोर्सेज हैं हमारे स्कूल ऑफ हेल्थ सिस्टम्स के, जैसे कि एपिडेमियोलॉजी हुआ, पॉलिसीज हुआ, कुछ कुछ इसके बारे में थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं आप लोग को टच किया जाएगा, बट मेजर चीज़ें जो हैं वो मैंने आपको बताया। तो कौन इसमें जाना चाहे, वो लोग जाना चाहें, वो लोग इस पर्टिकुलर कोर्स को ऑप्ट करें जो कि पूछते हैं एक सवाल, जब भी एक हॉस्पिटल से गुजरते हैं तो पूछते हैं कैसे ये फंक्शन करता है, ये particular scheme policy hospital level पे कैसे वर्क करती है। जैसे हम बात करें, अगर छोटा सा एग्जांपल वैक्सीनेशन का लें तो हॉस्पिटल्स वैक्सीनेशन दे रहे हैं, किस तरीके से आता है, गवर्नमेंट के कौन से फंड्स किस तरीके से रूट होते हैं, इकोनॉमिक्स का एक डायमेंशन किस तरीके से इसमें आता है, इंश्योरेंस की बात करें तो किस तरीके से हॉस्पिटल्स क्लेम करते हैं, किस तरीके से हॉस्पिटल्स इंश्योरेंस कंपनी के साथ अपने आप को टाई अप करते हैं, टेक्नोलॉजी क्या बड़ा रोल प्ले करती है, किस बेसिस पे लोगों को रिक्रूट किया जाता है। ये कुछ कुछ सवाल अगर आपके दिमाग में आते हैं तो आप इस कोर्स को ऑप्ट करें। अब देखिए, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है बॉस कि कौन इस कोर्स को पढ़ने आता है। Mostly people come from medical background. Medical background की अगर बात करो तो हेल्थ बैकग्राउंड, मेडिकल बैकग्राउंड की अगर बात करो तो बीडीएस से काफ़ी बच्चे आते हैं। लास्ट बैच में इतने सारे बच्चे बीडीएस के थे जो कि bachelors of dentist dental dental studies या उस पर्टिकुलर कोर्स से रिलेटेड सारे कोर्सेज से uh, पढ़ के आ रहे हैं, अपना एक पर्टिकुलर एग्ज़ाम लिख रहे हैं। क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि उनको शायद से वहाँ ग्रोथ नहीं मिल रहा है। वो जो जो प्रैक्टिस करते हैं क्लिनिक्स में या कैंप्स में, they see a lot of loopholes, जो कि उनको लगता है कि एक प्रोफेशनल ट्रेनिंग या प्रोफेशनल एजुकेशन hospital administration का लेके वो पर्टिकुलर क्वेश्चन उनके आंसर होंगे, and they want to see their growth into this particular venture. साथ साथ काफ़ी बच्चे आयुर्वेदा बैकग्राउंड से आते हैं, होम्योपैथी बैकग्राउंड से आते हैं। उसके अलावा इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ हेल्थ या मेडिकल बैकग्राउंड से ही होने चाहिए। मेरा एक मेरा और तलहा सर का अगर बोलूँ तो हम लोग का एक एक्सपीरियंस रहा है, very bright student Shubham, and he did engineering, और इंजीनियरिंग करने के बाद ही came for this particular course and he aced. Why? Because he knew what he is doing, he was very clear with the path. And TISS को वैसे बच्चे चाहिए जो कि अपने पाथ से क्लियर हैं। बैकग्राउंड उतना मैटर नहीं करता है, अगर आपका विल स्ट्रांग है, बैकग्राउंड उतना मैटर नहीं करता है। ऐसा कोई रिजर्वेशन नहीं है बॉस की 40% सीट इनको मिलेगी, 30% सीट, ऐसा कुछ नहीं है। लोग आते हैं ऐसे बैकग्राउंड से, लेकिन अगर आप टेक्निकल बैकग्राउंड से भी हैं, अगर आप जिस भी बैकग्राउंड से हैं, if you have a clear mindset और एक क्लियर पाथ आपके दिमाग में है, go for it, go for it. तो फिर हम अगर बात करें इस पर्टिकुलर कोर्स के प्लेसमेंट के बारे में, तो इसमें क्या होता है, दो इंटर्नशिप्स रहेंगी, दोनों इंटर्नशिप्स आपके हॉस्पिटल्स में रहेंगे, वो आप चूज कर सकते हैं इन द मैनुअल. और साथ साथ अगर हम प्लेसमेंट्स की बात करें तो मेजरली प्लेसमेंट्स आपके हॉस्पिटल्स में ही जाते हैं। हॉस्पिटल्स में अगर प्लेसमेंट की बात करें तो मैक्स हॉस्पिटल हुआ, अपोलो हुआ, उसके बाद लेडी हर्डन हुआ, वैसे ही अगर हम बात करें काफ़ी प्राइवेट स्पर्श हॉस्पिटल, काफ़ी प्राइवेट हॉस्पिटल्स के में आपका प्लेसमेंट होगा और किस रोल में होगा वो आपके स्पेशलाइजेशन या फिर वो आपके इंटरेस्ट पर डिपेंड करता है। But you can definitely give a push to your career if you are from the medical और health background and if you want to go into this particular structure, right. तो कुल मिला के बात यह है कि कट ऑफ की अगर बात करें तो वेरी करता है, 60-70 के बीच में रहता है कट ऑफ, और घबराने की बात नहीं है। कोर्स बहुत इंटरेस्टिंग है। As I told, one of the oldest course है, 1993 में एस्टैब्लिश हुआ हुआ। काफ़ी बच्चे आते हैं, काफ़ी फोकस्ड कोर्स है ये। और अगर हम बात करें तो एक और चीज़ आपको देखने, इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा, ये जब वीडियो जाएगा लाइव तो आप देखिएगा इसमें बहुत कम व्यूज रहेंगे। क्यों? क्योंकि सिलेक्टेड लोग ही इस पर्टिकुलर कोर्स को देखने के लिए आते हैं, लेकिन जो आते हैं they have very clear intention कि मेरे को इसमें ही जाना है। How to start, अगर आप थोड़ा बहुत भी डगमगा रहे हैं with respect to your particular preparation, तो कहीं ना कहीं सो अगर आप जैसे घबरा रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू क्या मैं इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए राइट पर्सन हूँ, क्या ये पर्टिकुलर कोर्स मेरे करियर को वो पुश दे सकता है, ये सारे अगर क्वेश्चंस हैं तो इनको निकाल दीजिए, इंट्रोस्पेक्ट करिए, आप खुद अपने आप से पूछिए कि आपको आगे क्या करना है। एक पर्टिकुलर चैनलाइज्ड पाथ बनाइए, वे बनाइए और डेफिनेटली कोर्स के लिए ऑप्ट करें। तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि uh, कोई सजेशन या सुझाव, जैसे मैं बोलता हूँ सुझाव या फिर uh, सवाल। और कोर्स हम लोग का लाइव है, काफ़ी अच्छे अच्छे बच्चे आए हैं इस बार, बहुत मज़ा आ रहा है इन लोगों से इंटरेक्ट करने में। मेरा तलहा सर से रिसेंटली बात हुआ, उनकी क्लास ले रहे हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स में, और बहुत जल्द मैं भी क्लासेस में घुसने वाला हूँ। और कोर्स लाइव है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, फ़ोन नंबर है, डेफिनेटली कॉल करें, कंसल्ट करें पहले। अगर आपको लगता है थोड़ा बहुत 19-20 है, कंसल्ट करें। अगर आपको लगता है we can play a very important role towards your particular preparation, opt for the course. कुछ कुछ चीज़ें आपको कोर्स में मिलेंगी, वो है एक one to one attention, mock test, उसके अलावा एक एक्सपीरियंस हम लोग का भी है जो कैरी करते हैं, साथ साथ uh, हम लोग के एक्सपीरियंस के साथ काफ़ी उन बच्चों का एक्सपीरियंस जुड़ा हुआ है जो कि आज उस पर्टिकुलर कोर्स में बैठे हैं, उस पर्टिकुलर कोर्स को परस्यू कर रहे हैं। डेफिनेटली क्वेश्चन आंसर्स आपके सारे सॉल्व होंगे और आप टेंशन एकदम ना लें, मेरा ये वीक है, मेरा वो वीक है, मेरे को ये आता है लेकिन मुझे जीके नहीं आता, मुझे जीके आता है मैथ्स नहीं आता, इन सब चीज़ों के लिए तो हम बैठे हैं ना यहाँ पे। तो आप बेफिक्र होके तैयारी करें। नीचे कोर्स के कोर्स का डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में कोर्स का लिंक है, आप डेफिनेटली कॉल करें उस नंबर पे, लिंक पे क्लिक करें, स्टडी करें, रिसर्च करें एंड जुड़िए। Thank you.